Dear student, we have to discuss Millennium Development Goals, MDGs के नाम से मशहूर हैं, वन एंड टू। इस वक्त जो हम बात कर रहे हैं वो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल वन की बात कर रहे हैं, और वन क्या है? End poverty and hunger. Poverty and hunger के लिए जब हम बात करते हैं तो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप देखें तो हमने वैक्सीन के ज़रिए बच्चों की डेथ को तो कंट्रोल कर लिया, हमने एक प्लान बना दिया, हेल्थ से रिलेटेड प्लान बनाया, और उस प्लान के अंदर हमने कहा कि बच्चे की बर्थ से पहले मदर के अंदर जो प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं हम उसके लिए वैक्सीनेशन करेंगे। फिर बच्चे पैदा होने के बाद उसको डिफरेंट डिजीज़ेज़ जो हैं, जिसमें पोलियो, खन्ना, काली खांसी, ये डिजीज़ेज जो हैं इनकी वैक्सीनेशन से उसकी डेथ को कंट्रोल करेंगे। और हमने इसके ऊपर तो काम कर लिया, लेकिन अगला जो हमारा काम था कि बच्चे को पॉवर्टी से हम कैसे निकालेंगे। यानी देखें दो चीज़ें हैं, एक हमारे पास पॉवर्टी है और दूसरी इल हेल्थ है। इल हेल्थ के लिए जो हमने हेल्दी चिल्ड्रन के लिए जो तो हमने रिड्यूस कर लिया, हमने केयर ऑफ द पेरेंट्स, उनकी प्रोडक्टिविटी और free from them from the medical cost, तो उनकी मेडिकल कास्ट को भी कंट्रोल किया। उसके बाद उनकी एजुकेशन को, फूड को, इन सब को कंट्रोल किया हमने। उसके साथ जो अगला मरहला था वो ये था कि बच्चे की जो पॉवर्टी का साइकिल है, जो हंगर का साइकिल है, उसको हमने कैसे कंट्रोल करना। यानी एक बच्चा जो गरीब के घर पैदा हुआ, हमने अपने टारगेट्स अचीव करते हुए हमने उसे मौत से तो बचा लिया, मौत से मदर को भी बचा लिया और बच्चे को भी बचा लिया। उसके बाद जो डिफरेंट डिजीज़ हैं हमने उससे भी उसको बचा लिया। लेकिन अगला हमारा मरहला ये है, और वो अब हम उसको उस पॉवर्टी के साइकिल से कैसे निकालें, उस हंगर के साइकिल से कैसे निकालें कि अगर वालदैन गरीब हैं तो बच्चा गरीब नहीं होना चाहिए।
उसको फिर लिंक किया फूड और एजुकेशन के साथ। और वो कैसे लिंक किया? हमने बुनियादी तौर पर जो बेसिक फूड्स था उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट ने ली, जो बेसिक एजुकेशन थी उसको फ्री ऑफ कॉस्ट किया। उसके भी हम आगे बात करेंगे, हमारे पास आगे जब आएगी तो इसके ऊपर डिटेल जिक्र जिक्र करेंगे, ताकि थ्रू एजुकेशन जो है उसको इस किस्म की स्किल्स दी जाएं कि वो जो उसका पॉवर्टी का साइकिल जो है वो भी ख़त्म होना चाहिए। इसके लिए मुख्तलिफ टारगेट्स बनाए गए, हर मुल्क ने उसके मुताबिक अपने फंड्स एलोकेट किए, पाकिस्तान भी उनका एक हिस्सा है। और फिर उसके टारगेट्स के लिए प्रोसेस बनाए गए, स्ट्रेटजीज बनाई गई। जैसे हम पहले बात कर चुके हुए हैं, अगरचे ये टारगेट्स अचीव मुकम्मल तौर पर तो अचीव नहीं हो हो सके थे, लेकिन ओवरऑल जो हंड्रेड कंट्रीज थे उनके रिजल्ट्स जो है वो बेहतर थे। हौसला अफजा है कि इसके ऊपर काम कंटिन्यू हो सकता है और इसका मतलब है कि अगर आप इसे करें तो आप अचीव कर सकते हैं, क्योंकि आपका हंगर का जो था वो लिंक था एजुकेशन के साथ। तो एम डी जी टू जो है वो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल टू जो बनाया गया वो था यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन U P E के नाम से, अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन। हमने हेल्थ से, उसके बाद वैक्सीनेशन से बच्चों को करने के बाद इस काबिल बना दिया हेल्थ के लिहाज से, हेल्थ के पॉइंट के लिहाज से कि अब वो बच्चा स्कूल में जाए और स्कूल में लर्न करे। उसकी जो मुख्तलिफ डिजीज़ेस थी और जो इन्फेक्शंस डिसीज़ेस थी, हमने उसको भी कंट्रोल किया। किसके ज़रिए? वैक्सीनेट के ज़रिए। और वैक्सीनेटेड होने के बाद बच्चा इस काबिल है कि वो किसी ऐसी बीमारी जिससे दूसरे बच्चों को हो सकती है उसको भी हमने मिनिमाइज़ कर लिया। अब हमारे पास अगला ऑब्जेक्टिव क्या था कि हमने वैक्सीनेशन के ज़रिए उसकी बीमारी को जो कंट्रोल किया, उसके साथ उसके आईक्यू को भी थोड़ा इम्प्रूव किया। अब जहाँ पे उसका आईक्यू इम्प्रूव हुआ वहाँ पे उसकी जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट थी वो भी बेहतर हुई और उसकी फिज़िकल स्ट्रेंथ भी हुई। अब इस फिज़िकल स्ट्रेंथ को हमने एजुकेशनल अचीवमेंट के साथ जोड़ दिया और उसके अंदर हमने यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन के अंदर हमने ये कोशिश की कि तमाम बच्चों को इस मरहले से गुजरने के बाद स्कूल के मरहले में उनको दाखिल कर दिया जाए ताकि वो एक फ्री एजुकेशन ले सकें और एजुकेशन फॉर ऑल करें और तमाम बच्चे जो है वो प्राइमरी एजुकेशन जो है उसको हासिल करें।